Hello friends, welcome back to my channel Legal Help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Supreme Court के एक Latest Judgement के बारे में। केस का टाइटल है समीर समुद्र and another versus Union of India and another case. और इस केस की सुनवाई Supreme Court में सीजेआई डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस पीएम नरसिम्हा राव की बेंच कर रही थी। Supreme Court ने 14 दिसंबर 2022 को एक समलैंगिक जोड़े द्वारा दायर की गई याचिका पर नोटिस जारी किया है, जो कि अपनी शादी को मान्यता देने की मांग कर रहे हैं। याचिकाकर्ता में एक जो है वो भारतीय नागरिक है और दूसरा अमेरिकी नागरिक है। उन्होंने 2014 में यूएसए में अपनी मैरिज की थी और वहीं पर रजिस्टर कराया था और अब वो 1969 के फॉरेन मैरिज एक्ट के तहत भारत में अपनी शादी को रजिस्टर कराना चाहते हैं। याचिकाकर्ताओं ने अपनी याचिका में ये कहा कि LGBTQIA के सदस्यों को भी दूसरे लोगों की तरह ही शादी करने का समान अधिकार है और ऐसे अधिकारों से इनकार करना संविधान के आर्टिकल 14, 19 और 21 के तहत दिए गए अधिकारों का उल्लंघन करना होगा। इतना ही नहीं, उन्होंने अपनी इस दलील में Navtej Singh Johar versus UOI and another case पर भरोसा जताया था। उन्होंने कहा कि 2021 में उन्होंने हिंदू मैरिज एक्ट के तहत पुणे में शादी को रजिस्टर करने की कोशिश की, लेकिन रजिस्ट्रार ने उनकी मैरिज को रजिस्टर करने से इनकार कर दिया। फिर 2022 में इस कपल ने वॉशिंगटन में भारतीय दूतावास को विदेशी मैरिज एक्ट के तहत अपनी शादी को रजिस्टर करने की मांग की, लेकिन एक महीने के बाद दूतावास ने भी जवाब देना बंद कर दिया जब याचिकाकर्ताओं ने उन्हें बताया कि वो एक समलैंगिक जोड़ा है। उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि दूतावास ने उनके साथ अपमानजनक तरीके से व्यवहार किया था। इसलिए उन्होंने अपनी दलील में ये भी कहा कि वैवाहिक स्थिति से वंचित होना गंभीर आयात का मामला है और इसे कानून के अनुसार निपटा जाना चाहिए और किसी भी व्यक्ति को किसी भी व्यक्ति से मैरिज करने का अधिकार संविधान के आर्टिकल 21 में दिया गया है। तो इस तरह से Supreme Court ने सारी दलीलें सुनने के बाद इस याचिका पर नोटिस जारी कर दिया है। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।